नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं Kajol Narayan. रुख करेंगे खबरों का। मथुरा में भीम आर्मी के प्रत्याशी ने बीजेपी के श्रीकांत शर्मा पर आरोप लगाया है। आरोप में प्रत्याशी ने कहा कि मेरा पर्चा जानबूझकर कैंसिल कराया गया, क्योंकि मथुरा विधानसभा जाटव वोट और वाल्मीकि वोट 30,000 हैं, इसलिए मेरा पर्चा जानबूझकर श्रीकांत शर्मा ने कैंसिल कराया है।
मथुरा विधानसभा के पूरी तरीके से नामांकन हो गए थे और अब की बार जो प्रत्याशियों ने मथुरा विधानसभा से हिंदू महासभा के लोगों ने जो नामांकन किए थे उनका पर्चा मथुरा प्रशासन ने बिल्कुल तरीके से निरस्त कर दिया। आइए उनसे जानते क्या कारण रहा, क्या रीजन रहा। जी बताइए, कौन सी विधानसभा से आपने नामांकन किया था और आज क्या हुआ?
हमने मथुरा विधानसभा से 84 से अपना नामांकन दाखिल किया था। हमको आज यहाँ 11 बजे बुलाया गया था।
जी।
हम उससे पहले यहाँ आ चुके थे। हमारा नाम बोला, हम अंदर गए तो उन्होंने बोला कि आपने फीस जमा नहीं की है। फिर हमने फीस का डॉक्यूमेंट दिखाया, मैं सर हमने फीस जमा कर दी है, SBI में जमा की है, ये आपकी कॉपी लगी है। फिर बोले आपके फॉर्म में बहुत सारी कमियाँ हैं। मैंने कहा आप हमारी कमियाँ गिना तो दो, क्या कमी है हमारे फॉर्म में? बोला आप बाहर जाके बात करो। मैं बाहर किससे बात करें, अंदर तो आप लोग बैठे हैं। ये यहाँ सरासर ऊर्जा मंत्री की गुंडागिरी और दबाव है, सब अधिकारियों पर ऊर्जा मंत्री का दबाव है। हमारा फार्म ऊर्जा मंत्री के दबाव में खारिज किया गया है।
तो क्या मानते हैं आप, ये बताइए,
ये सरासर लोकतंत्र की हत्या है और कुछ नहीं है।
कौन सी विधानसभा से आपने जो नामांकन किया था?
हमने हिंदू महासभा से मथुरा से नामांकन किया था। ऊर्जा मंत्री ने हमारा पर्चा कैंसिल करा दिया है। जनता जवाब देगी, ऐसे अहंकारी मंत्री को जनता जवाब देगी। कितनों की हत्या कराएगा मंत्री, कितना लोकतंत्र खत्म करेगा मंत्री।
चलिए, ये थे हमारे साथ हिंदू सभा के संगठनों ने जिन्होंने अपना मथुरा विधानसभा से नामांकन किया था। मथुरा से न्यूज़ वर्ल्ड के लिए पिंटू सिंह।
बुंदेलखंड में समाजवादी पार्टी को विधानसभा चुनाव से ठीक पहले ही बड़ा झटका लगा है। बुंदेलखंड में समाजवादी पार्टी के चर्चित युवा नेता चंद्रभूषण सिंह बुंदेला उर्फ गुड्डू राजा ने समाजवादी पार्टी से अपना त्यागपत्र दे दिया। उनके पिता झांसी ललितपुर लोकसभा सीट से पूर्व में सांसद भी रह चुके हैं, इसलिए वो क्षेत्र के चर्चित नेताओं में से एक हैं। चुनाव से ठीक पहले उनका यूं पार्टी छोड़ना सपा के लिए मुसीबत बन सकता है। कहा जा रहा है कि ललितपुर विधानसभा क्षेत्र से टिकट कटने से वो नाराज थे, इसलिए उन्होंने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। आनन फानन में गुड्डू राजा बीजेपी के दरवाजे पर पहुंचे, लेकिन वहां से निराशा हाथ लगी, इसलिए उन्होंने बहुजन समाज पार्टी का दामन थाम लिया।
जिन्होंने हमारे बेटे को और मेरे एक भाई रमेश खटीक को महरौनी से टिकट दिया है। मैं उनका बारंबार वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं उनके फैसले का। और साथियों, विश्वास रखता हूं सम्मानीय पत्रकारों पर और तमाम सभी साथियों पर यह पूरा सहयोग देंगे और इस सहयोग के साथ एक फिर से हम लहराएंगे बहन जी का झंडा।
गुरु हैं हमारे जो महापुरुष, उनके चरणों में नमन करता हूँ। मान्यवर जो बहुजन समाज के जन्मदाता हैं काशीराम के नमन करता हूँ। हम राष्ट्रीय अध्यक्ष बहुजन समाज पार्टी की आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी का मैं आभार व्यक्त करता हूँ।
समाजवादी पार्टी ने 159 उम्मीदवारों के नाम घोषित किए हैं, जिसमें समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव मैनपुरी जिले के करहल विधानसभा क्षेत्र से चुनावी मैदान में उतरेंगे, जबकि कैराना विधानसभा क्षेत्र में मौजूदा विधायक नाहिद हसन को भाजपा के आरोपियों की अनदेखी करते हुए पार्टी का उम्मीदवार बनाया गया है। मैनपुरी के स्टेशन रोड स्थित आर्य समाज मंदिर में चुनाव को लेकर बीजेपी की तरफ से केंद्रीय कार्यालय का उद्घाटन समारोह आयोजित किया गया, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग और आचार संहिता के नियमों की और कोरोना प्रोटोकॉल्स की धज्जियां उड़ाते हुए नजर आए। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में 107 विधानसभा सदर के प्रत्याशी पूर्व मंत्री ठाकुर जयवीर सिंह और प्रदेश सरकार के कैबिनेट मिनिस्टर राम नरेश अग्निहोत्री, जिला अध्यक्ष बीजेपी प्रदीप चौहान सहित मैनपुरी के कई कद्दावर नेता मौजूद रहे। लखनऊ के इंदिरा गांधी सेक्टर 12 आजाद समाज पार्टी के कार्यालय में 30 पार्टियों का गठबंधन हुआ। प्रेस कॉन्फ्रेंस में चंद्रशेखर आजाद उर्फ रावण ने कहा कि समुद्र में नहीं कूदना, अब नदियां बनकर खुद को बड़ा करना है।
एक्चुअली अब लड़ाई ये सीटों की नहीं है, सम्मानजनक भागीदारी की लड़ाई तो है, लेकिन यहाँ पे व्यवस्था परिवर्तन की है, सामाजिक न्याय की बात है। तो और भागी ये जो मोर्चा है आज बना है माननीय आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एडवोकेट चंद्रशेखर भाई के साथ में आज लगभग 30 पार्टियों का ये गठबंधन है। तो ये गठबंधन एक तरीके से जो हमारे लोगों के साथ में लोगों ने नाइंसाफ़ी की है, गद्दारी की है, धोखेबाजी की है, तो वहाँ से हम लोगों ने निकल करके आज हम चंद्रशेखर भाई के साथ हम सभी लोगों ने विश्वास करके, चूँकि ये संघर्षवादियों का गठबंधन है।
प्रतापगढ़ के माधानता इलाके के सूझी गांव में तालाब में डूबने से 10 साल के मासूम और उसकी चाची की मौत हो गई। बता दें कि मासूम अपनी चाची के साथ तालाब में मछली पकड़ने गया था और देर रात घर न लौटने पर परिजनों ने तलाश शुरू की, जिसके बाद तालाब में मासूम और उसके चाची का शव मिला। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। संभल में 4 महीने पहले कांग्रेस छोड़कर समाजवादी पार्टी में शामिल हुई महिला नेत्री विमलेश कुमारी को सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की तरफ से चंदौसी विधानसभा सीट से टिकट दिए जाने पर चंदौसी सीट से टिकट के मजबूत दावेदार माने जा रहे समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता सतीश प्रेमी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर समाजवादी पार्टी पर गंभीर आरोप लगाए। वहीं चंदौसी सीट से सपा का टिकट कटने से आहत सपा नेता सतीश प्रेमी का रोते हुए एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है।
आप भाई 2 बजे कहां से सिंबल लेके आए, कहां सिंबल था, कौन सा निर्णय हुआ, कब निर्णय हुआ? ये मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से एक मेरे दिली मतलब सम्मान के साथ एक दिली गुजारिश भी है तो उन्हें
आपने पार्टी पर आरोप भी लगाया है, आपने पार्टी पर आरोप भी लगाया है कि धनबल अय्याशी के बल पर ये टिकट हुआ है, ये वीडियो शॉट हुआ है।
नहीं, मैंने आरोप उस पर नहीं लगाया, मैंने राजनीति पर, मैंने अपनी आत्मा के मंथन से कहा, अभी मैंने स्वीकार कर रहा हूं कि मैंने कहा कि आज राजनीतिक पार्टियों में पैसा अहम चीज है, और जो मैं कह रहा हूं कि दूसरे संसाधन शौक मौज के वो भी वो हैं अहम है, लेकिन मैंने कभी उस टाइप की राजनीति न की है, न करूंगा, क्योंकि ये निर्णय जो था भाई धन बल के बल पर किसी और को टिकट देना चाहते थे पहले, आज राष्ट्रीय नहीं देना चाहते थे, लेकिन जो साथ कागज लगा पड़ा था।
आपने अपनी आत्मा का मंथन किया है। हाँ।
लालकुआं में बीजेपी से लंबे समय से नाराज चल रहे समाजसेवी और पूर्व सैनिक कुंदन सिंह मेहता ने लालकुआं तहसील कार्यालय में पहुंचकर रिटर्निंग ऑफिसर के सामने विधानसभा लालकुआं सीट से दावेदारी प्रस्तुत करते हुए अपना नामांकन पत्र भरकर रिटर्निंग ऑफिसर मनीष कुमार सिंह को सौंपा। नामांकन प्रक्रिया पूरी करने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए लालकुआं विधानसभा क्षेत्र से निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर ताल ठोकने वाले कुंदन सिंह मेहता ने कहा कि वो चुनाव जीतने के बाद सबसे पहले बिंदु खत्ता को राजस्व गांव घोषित करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा देंगे।
दो कदम आगे तो बढ़ेंगे, लेकिन सारे दिन भर वहाँ इंतज़ार करना पड़ेगा उनको। इसलिए मैं वहाँ पर पुलों का निर्माण बनाने का पूरा प्रयास करूँगा। और क्षेत्र की समस्याएं जो आवारा जानवर हैं उनके लिए मेरा ये काफ़ी समय से मैं इसके बारे में सोचता हूँ, काफ़ी प्रयासरत भी हूँ। उनके लिए विधानसभा क्षेत्र के अंदर जगह जगह गौशाले बनाकर टिन शेड बनाऊंगा और उसके नीचे फर्श होगा, उसका तार से फेंसिंग होगा और वहाँ पर 2-4 कर्मचारी कार्यरत रहेंगे और साथ ही उसमें पानी और बिजली की सुविधा भी उपलब्ध कराऊंगा। एक दिन ऐसा समय आएगा, शुरू में प्रयास करने में ज़रा दिक्कत ज़रूर आती है किसी भी कार्य करने में, बाद में वही गौशाले आमदनी के स्रोत बनेंगे।
और यहाँ रुक रहे हैं छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद होंगी कुछ और बड़ी खबरें।
सरकारों से सवाल पूछना है मेरी आदत। मैं वो नहीं हूं जो सत्ता से सवाल नहीं पूछते, मैं वो हूं जो सत्ता से ही सवाल पूछता हूं। मैं जनता के मुद्दे उठाता हूं, उसी पे बात करता हूं। राष्ट्रहित, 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 किसी ने राष्ट्रहित नहीं दिखाया।
मेरा अंदाज है बेबाक। माननीय मेनका गांधी जी, आपने कहा कि तुम्हारे पिता क्या चपरासी थे, तो सुनिएगा सांसद जी, हमारे देश के प्रधानमंत्री भी चाय बेचते थे।
हम उठाते हैं आपके मुद्दे।
माहौल गर्म है, मुद्दा भी गर्म है।
ठोक बजा के पूछिए इनसे कि क्या वादे कर रहे हो, नहीं कर रहे हो तो रिजाइन करोगे।
अपना जोश और वोट बचा के रखिएगा। चलिए, भारत माता की।
हम लेते हैं सीधा सरकारों से जवाब। बहुत सारे सवाल हैं, जवाब दीजिएगा। इस आंदोलन में बहुत सारे किसानों ने अपनी जान गंवा दी। लखीमपुर तो आप पहुंच गए, पंजाब में क्या किसी किसान की मौत नहीं हुई?
न पक्ष न विपक्ष, सिर्फ निष्पक्ष। सब यहाँ किसान परिवार से आते हैं, आप क्यों खेत दिखा रहे हैं? आपकी सरकार में किसान क्या खुदकुशी नहीं करते थे? तब आपकी सरकार कहाँ थी?
हम हैं News World India.
मेरे भारत में लोगों को बरगलाना इतना आम क्यों हो गया है? मेरे भारत में फेक न्यूज फैलाना इतना आम क्यों हो गया है? तो ऐसे में जब सच और झूठ के बीच फर्क करना हो जाए मुश्किल, तब भारत @9 में हम बात करेंगे उस परत दर परत की जहां से सच बेनकाब होगा। आज के दौर में सच बोलना मुश्किल हो सकता है, लेकिन ईमानदार लफ्ज अपने रास्ते ढूंढ लेते हैं। अगर हमारे सवाल समाज में कुछ अच्छा बदलाव ला सकते हैं, तो हम झूठ की दीवारों के पीछे खड़े नहीं रह सकते। तो सोमवार से शुक्रवार तक मुलाकात होगी आपसे News World India के special news broadcast Bharat @9 पर।
देखिए Bharat@9 Kavendra Chauhan के साथ सिर्फ News World India पर। वेदांता एक ऐसा शैक्षिक संस्थान जहां होता है बेहतर शिक्षा का सही समाधान। सिविल सर्विसेज एग्जाम हो या फिर डिफेंस सर्विस एग्जाम, यहां सिविल शिक्षा की बारीकियों से रूबरू कराती अर्चना यादव कपूर।
इस इंस्टीट्यूट को देहरादून में पॉपुलरली वेदांता IAS academy के नाम से जाना जाता है। इंस्टीट्यूट की स्थापना हमने 2006 में करी। उसके बाद निरंतर यहाँ से कई छात्रों ने अपनी तैयारी करी और सफलता प्राप्त करी। जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं या फिर जो Uttarakhand की महिलाएं हैं, उनके लिए हमने कुछ सीट्स रिजर्व करी हैं ताकि किसी भी वजह से कोई भी बच्चा, कोई भी छात्र IAS जैसी एग्ज़ाम की तैयारी या PCS जैसे एग्ज़ाम की तैयारी से वंचित ना रह जाए।
हमारे संस्थान से शिक्षा पाकर कई बच्चे यूपी और Uttarakhand सरकार के अलग अलग विभागों में उच्च स्तर पर अपनी सेवाएं दे रहे हैं।
My name is Himani Pathak and I qualified PCS UKPCS 2012, and I'm currently serving as Assistant Commissioner for Cane and Sugar Department. And I just want to express my gratitude and wishes to Amit sir and Archana ma'am for their venture Vedanta. And I just
Good afternoon, everyone. My name is Shivani Tripathi. I'm posted as Assistant Commissioner State Tax with Government of Uttarakhand. When I started preparing for civil services, I joined Vedanta under the guidance of Amit Kapoor sir.
तो फिर देर किस बात की, आज ही लीजिए एडमिशन और कीजिए अपना IAS PCS का सपना साकार। Vedanta, an exclusive IAS institute of Dehradun, Uttarakhand. 11A Nimbuwala, opposite RIMC main gate, Garhi Cantt, Dehradun. Mobile number 9319700579।
वक्त बदला, सरकारें बदली, चेहरे बदले, मुद्दे बदले, नहीं बदला तो उसका अंदाज।
गद्दा सूबे की कमान एक बार फिर से संभालेंगे।
कल को आप मुझे प्रधानमंत्री का मौका, ऐसे ऐसे मौके से थोड़ी मौका प्रस्त थोड़ी हूं मैं।
जिसके सवाल बने Uttarakhand की आवाज।
125 ठेके ज्यादा दे दिए।
मुझे ठेका खोलना मेरी मजबूरी।
18 सालों में ऐसी जगह पर जहां पे आज तक कभी शराब की दुकानें नहीं खुली, आपने वहां पर शराब के ठेके दे दिए।
जगह नहीं, अंदाज वही।
आप लोग बताते नहीं, सफेद पोश का नाम लेते हैं, वो सफेद पोश कौन है आप बताते नहीं।
हम क्यों बताएं, तुम बताओ, ये इनको करना चाहिए।
आपको इस जांच से डर तो नहीं लग रहा?
हमें काहे को डर भैया?
तो अपना ने लूटा गैरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती डूबी वहां जा पानी कम था। हरीश रावत के साथ भी यही हुआ।
देखिए पूछता है Uttarakhand, तिलक चावला के साथ, सोमवार से शनिवार शाम 5 बजे।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का बहुत स्वागत है। रुक करेंगे खबरों का। यूपीए सरकार में मंत्री रहे कांग्रेस नेता आरपीएन सिंह बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। नई जानकारी ये है कि बीजेपी में शामिल होने के बाद आरपीएन सिंह स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ चुनाव लड़ सकते हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य अभी पडरौना से विधायक है। पडरौना विधानसभा सीट से आरपीएन सिंह 1996, 2002 और 2007 में 3 बार कांग्रेस पार्टी से विधायक भी रह चुके हैं। आरपीएन सिंह 4 बार लोकसभा चुनाव में अपना भाग्य आजमा चुके हैं, लेकिन सफलता सिर्फ एक बार मिली। 1999 के लोकसभा चुनाव में आरपीएन सिंह तीसरे स्थान पर रहे थे। 2004 में वो दूसरे स्थान पर रहे। 2009 के लोकसभा चुनाव में चुनाव जीते और यूपीए 2 की सरकार में भूतल परिवहन और सड़क राजमार्ग राज्य मंत्री, पेट्रोलियम राज्य मंत्री और गृह राज्य मंत्री रहे।
महाराष्ट्र के वर्धा से मंगलवार की सुबह एक बेहद ही दर्दनाक हादसे की खबर मिली है। बीती रात पुल से नदी में कार गिरने से 7 मेडिकल छात्रों की दर्दनाक मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक मेडिकल छात्र महाराष्ट्र के दवेली से महाराष्ट्र के वर्धा जिले में जा रहे थे। मरने वाले छात्रों में ज्यादातर 20 से 35 साल के लोग बताए जा रहे हैं। घायलों को वर्धा के जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया था। फिलहाल सभी शवों को पोस्टमार्टम किया जाएगा। वर्धा के एसपी प्रशांत होलकर ने बताया कि सोमवार रात करीब 11:30 बजे सेलसूसा के पास एक पुल से कार गिरी। कार में सवार छात्र वर्धा जा रहे थे। हादसा कैसे हुआ इसके बारे में जांच जारी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुर्घटना में जान गंवाने वालों के परिजनों के लिए PMNRF से 2-2 लाख रुपए का मुआवजा देने की घोषणा की है। आपको बता दें कि मृतक छात्रों में महाराष्ट्र के गोंदिया जिले के तिरोड़ा विधानसभा क्षेत्र से बीजेपी विधायक विजय रहांगडाले के बेटे आविष्कार रहांगडाले का भी नाम शामिल है। घटना में सभी की मृत्यु हो चुकी है। बलिया के रसड़ा विधानसभा से बीएसपी के विधायक उमाशंकर सिंह ने कहा कि बीजेपी और समाजवादी पार्टी में गठबंधन है, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। समाजवादी नहीं रहे तो बीजेपी और बीजेपी नहीं है तो समाजवादी नहीं है। एक हिंदू को डराते हैं और एक मुस्लिम को डराते हैं। लोगों को डराकर दोनों लोग अपना काम करते हैं।
तो पिछली बार 2017 के चुनाव में यहाँ भाषण दे रही थी और भाषण में उन्होंने कहा था यही रसना में कि अगर आप लोग उस उमाशंकर को नहीं हराएंगे, उमाशंकरा को, ऐसे उन्होंने बोला था, तो फिर अगर नहीं हराएंगे तो फिर मैं रसना में मुंह नहीं दिखाऊंगी। जैसे लग रहा था कि रसना के लोग बिना उनके बिना कितना परेशान है, मैं रसना में कदम नहीं रखूंगी। तो कहें तो बलियाँ जाती हैं इसी रास्ते से, रसना ही होके जाना है। और जो जब हमारे डिवाइडर पर अच्छे पौधे और अच्छी लाइटें दिखती हैं तो उस पर सेल्फी भी खरीदते खींचते हैं लोग। भाई दोनों में एक दूसरे के पूरक हैं। समाजवादी न रहे तो भाजपा नहीं है, भाजपा न रहे तो समाजवादी रही है। एक हिंदू को डराते हैं, एक मुस्लिम को डराते हैं, और डरा के दोनों लोग अपना अपना काम करते हैं। दोनों लोग डरा करके करने वाले हैं। और यहाँ पे कोई रसना से आए उनका स्वागत है। हमारी जनता भाई पहले लोग आएंगे तो बॉर्डर पे फूल माला करेगी और फिर 10 तारीख को जो कुछ इसी तरह से फिर विदा कर देगी। यहाँ पे तो स्वागत है।
विधानसभा चुनाव में दूसरे चरण में होने वाले चुनाव का बिगुल बज चुका है। ऐसे में तमाम सियासी दलों के नेताओं ने नामांकन कराया। खास बात यह है कि इस वक्त समाजवादी पार्टी और बीजेपी के तमाम दिग्गज नेता अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। तो नामांकन के दौरान कलेक्ट्रेट पहुंचकर प्रत्याशियों ने साफ तौर पर कहा कि योगी और मोदी के नाम पर चुनाव लड़ेंगे और सरकार जनता के हित में काम करेगी।
हम योगी और मोदी के किए गए कार्यों को और आगे बढ़ाने के लिए, देश की बेहतरी के लिए, देश का और विकास के लिए, देश का सम्मान बढ़ाने के लिए तीसरी दफ़ा आ रहे हैं।
नीचे रखो माइक, चेहरा तो आन दो। तो ये बताइए, अब आप दो टेन्योर रह चुके हो, अब मोदी योगी के बाद अपने कोई काम बताइए ना जिन पे आप।
आपका कहना बिल्कुल सही है। बरेली के अंदर हमने कई काम किए हैं। बरेली के अंदर एक हवाई अड्डा इज्जत नगर स्टेशन के पास बन रहा है।
आज नामांकन है और मेरा 90% चुनाव पूरा हो चुका है। मेरा दौरा, मेरा पब्लिक संपर्क, घर घर डोर टू डोर संपर्क एक बार हो चुका है, बस दोहराना बाकी है और प्रमाण पत्र लेना बाकी है। मैं एक बड़े बहुमत के साथ में फिर से पुनः जीत कर आ रहा हूँ।
जहाँ तक हमारी पार्टी के मुद्दे की बात है तो ये पूरे हिंदुस्तान में 2014 से पहले से अंग्रेज़ों की नीतियों पर चल के भारतीय जनता पार्टी ने समाज में विद्वेषता पैदा की, एक दूसरे को लड़ाने का काम किया और उसी कारण से झूठ बोलकर, जुमलेबाजी करके, झूठे वादे और अजीब अजीब बातें करके, लुभावनी सपने दिखा के इनने अपने पक्ष में हिंदुस्तान के आवाम को कर लिया।
जनता एक तो राष्ट्रीय मुद्दों या प्रदेश के मुद्दों से, और सबसे बड़ी बात है स्थानीय में तो बहुत ही त्रस्त है, तो स्थानीय मुद्दे हैं उनको दूर किया जाएगा। निश्चित ही जनता बदलाव चाहती है।
सपा ने 5 विधानसभा में अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं, जिसमें सदर विधानसभा से चंद्रप्रकाश लोधी, बंदकी विधानसभा से दयाल गुप्ता, जहानाबाद विधानसभा से मदन गोपाल वर्मा, हुसैनगंज विधानसभा से उषा मौर्य और अयाह शाह विधानसभा से बिशंबर निषाद को प्रत्याशी घोषित किया है। वहीं सपा ने खागा विधानसभा से कोई प्रत्याशी घोषित नहीं किया। कानपुर देहात के अकबरपुर कोतवाली क्षेत्र में पत्नी के अवैध संबंधों के चलते पति ने दो मासूम बच्चों को लेकर टावर पर चढ़ गया, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने मामले की सूचना पुलिस को दी। जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने काफी मशक्कत के बाद मासूम बच्चों सहित पति को टावर से नीचे उतारा और पति, पत्नी और बच्चों को पुलिस ने सखी केंद्र भेज दिया। लखीमपुर के मितौली थाना क्षेत्र के रसूलपुर गांव में खेत में गांव की एक नाबालिग दलित किशोरी का शव संदिग्ध अवस्था में पाया गया। वहीं घटना के बाद से परिजनों में कोहराम मच गया है। मृतका के परिजनों ने दुष्कर्म के बाद हत्या की आशंका जताई। वहीं घटना की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया। मामले की छानबीन की जा रही है।
आज थाना मितौली क्षेत्रांतर्गत एक 19 वर्षीय युवती का शव गन्ने के खेत में मिला है। यह युवती कल शाम अपने घर से जागरण देखने गई थी। प्रातः आज ग्रामीणों के द्वारा उस शव को देखा गया। इस सूचना पे तत्काल मौके पर पहुंच के शव का पंचायतनामा किया गया। पंचायतनामा के दौरान युवती के गले में एक चोट का निशान देखने में आ रहा है एवं उसके शरीर पे अन्य किसी प्रकार की कोई चोट या कोई स्ट्रगल की बात सामने नहीं आ रही है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट प्राप्त होने के बाद स्थिति स्पष्ट होगी। परिवारजनों से प्राप्त करके आगे की विधिक कार्रवाई की जा रही है।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।
वेदांता एक ऐसा शैक्षिक संस्थान जहां होता है बेहतर शिक्षा का सही समाधान। सिविल सर्विसेज एग्जाम हो या फिर डिफेंस सर्विस।